नमस्कार भारत एक्स्प्रिस राजस्थान देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ 40 से महराश में मजदूरी करने के राजस्थान के खड़कडा निवासी के तालाब में डूबने से मौथ होने का मामला सामने आया युवक के परिजनों और ग्रामीडों ने हत्या के आशंका जताते हुए दोबारा पोस्टमाटम कराने की मांकी है क्या है ये पूरा मामला आपको बताते हैं दरसल विरोत कर रहे ग्रामीडों ने बताया है कि खड़कडा निवासी विक्रम महराश के सांगली जिले के कोटे महाकाल गाउं में टाइल्स मजदूरी का काम कर रहा था इम बिगर पोचे यह ऑऽे आरए उस टाइम हमारे पास में यह कोल किया है कि भैया तुम्हारा भाई क screens option हुगया मेरे वहाला ने गुजरात था गुजरात में मेरे पास राथ को मैं थे फोन किया thfo हैं कि नहीं कि घूल रहे मेरे को बोल रहे हैं मैं सके लोग उसके बाद गोला है रात को बारा बजये यहां पहते हैं बारा बजये से हमारे पास में 7.5 सब्सक्राइब Pauline लेक यह पहcarbon रही क्योंकि हमको डाउट है कि यह लोग जत शुछन्य रही समें अतुन पॉल रहा है कि पानी में पर पे मर गया और कुछ किया है तो इन लोगों को डर किस चीज का है मैं उनको ये बात बोला था कि मेरे गाउवारों को आपको अंगुडी नहीं अडाने दूगा कि आप सही सलामत गर पे डेड़ बोडी को लेकिया दो ये लोग ज्यान निजाम पुर्णानुवारी बावडी पे सुबह च चसरापूर गुमा रहे हैं चसरापूर से धाने में लेके गए थाने से यहां लेके गए तो हमको सर्फ गॉट हुआ इस चीज़ का कि ये डोटएट बोडी गुमा कहाई के लिए रहे तो यह अब क्या निरने आपको बता दी कि एम्बूलेंस में जब शव को गाउं लाया गया तो परिजुनों ने गाउं के स्कूल के पास एम्बूलेंस को रुखवा कर दोबारा से पोस्टमॉटम कराने की मांग को लेकर विरोत प्रदर्शन किया ग्रामीडों ने युवक की हत्या के आशंका जटाते हुए दोबारा से पोस्टमॉटम नहीं होने तक शव का अंतिम संस्कार तक करवाने से मना कर दिया इस दोरान धरने पर बैठे ग्रामीडों ने थानादिकारी अजल सिंग से समझाईश का प्रयास किया लेकिन ग्रामीड अपनी मांगों को लेकर आड़े रहे आपको बता दे कि खड़खड़ा निवासे विक्रम आविवाहित था और वो पाँच भाई बहनों में तीसरे नंबर का था मृतक के पिता सीता राम भी चेजा पत्थर की मजदूरी कर अपने परिवार का पालन पोशड करते थे जबकि मृतक विक्रम भी टाइल्स की मजदूरी करने का काम करता था इसलिके साथ है अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अभी तक अगर हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी ज़रूर करें